नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel GS planet पर। Daily current affairs की सीरीज़ में आज हम लोग 15 February 2022 की महत्वपूर्ण खबरों और उन पर आधारित सभी प्रश्नों को एक एक करके देखते हैं। तो पहला प्रश्न जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि निम्नलिखित में से कौन से समूह के कल्याण के लिए स्माइल योजना की शुरुआत हुई है। Which of the following is the beneficiary beneficiary group of smile scheme launched recently. अभी भारत सरकार के द्वारा स्कीम लॉन्च हुई है स्माइल, उसमें आपको बताना है कि इसका बेनिफिशियरी वर्ग कौन सा होगा, लाभार्थी कौन होगा। वीमेन यानी महिला, ट्रांसजेंडर यानी कि किन्नर समुदाय, दूसरा दिव्यांग या एडोलसेंट गर्ल। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ट्रांसजेंडर। सही आंसर क्या होगा? ट्रांसजेंडर ग्रुप को के कल्याण को बढ़ावा देने के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई है। आइए समझते हैं। देखिए, ट्रांसजेंडर का मतलब आप लोग समझिए, ट्रांसजेंडर उनको कहा जाता है जो पूरी तरह से जिनका जे, जेनेटिक डिसऑर्डर हुआ होता था, और इस तरह का डिसऑर्डर क्या कहलाता है? क्लीन फिल्टर। क्या कहलाता है? क्लीन फिल्टर सिंड्रोम। ठीक है, जिनमें क्या होता है, गुणसूत्र के लेवल पर छियालीस की जगह कितनी आ जाती है? फोर्टी, फोर्टी, फोर्टी सेवन आ जाती है। कितनी आ जाती है? फोर्टी सेवन क्रोमोसोम्स आ जाते हैं। छियालीस जगह सैंतालीस गुणसूत्र बन जाते हैं। इसकी एक लंबी प्रक्रिया है, बायोलॉजी में पूरा का पूरा टॉपिक है सेल डिवीजन में। ठीक है, फिलहाल उसमें उसका डिटेल में नहीं जाते हैं, बस आपको पता होना चाहिए कि इस सिंड्रोम से जो है ट्रांसजेंडर डेवलप होते हैं। तो देखिए, ये पूरी तरह से नेचुरल प्रोसेस है, हालांकि दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन अब क्या करें। तो आपको पता है भारत में और सम, हमारे समाज में ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए यानी किन्नर समुदाय के लिए बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें हैं, बहुत ज़्यादा सामाजिक समस्याएं हैं। उनको समाज में पहचान की समस्या है, उनको रोजगार की समस्या है, उनको एक प्रतिष्ठित जीवन समानता के साथ, सम्मान के साथ जीवन जीने की बहुत बड़ी चुनौती है। तो इसी तरह की जो सामाजिक समस्या है उसको दूर करने के लिए, उस एक उस, उनकी समस्याओं को बढ़ा जो है दूर करने के लिए, उनको बेहतर लाइफ देने के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई है, जिसका नाम है स्माइल। क्या नाम है? स्माइल स्कीम है। देखिए, इसके दो उद्देश्य हैं। पहला, ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के कल्याण के लिए व्यापक पुनर्वास के लिए केंद्रीय क्षेत्र की योजना। पुनर्वास का मतलब होता है रिहेबिलिटेशन। देखिए, आपको पता होगा जितने भी ये किन्नर समुदाय होते हैं, इनके जो बच्चे होते हैं उनको बेच दिया जाता है किन्नरों का, तो इन किन्नरों का अपना ग्रुप होता है, तो उनको पुनर्वास का मतलब होता है रिहेबिलिटेट। रिहेबिलिटेट का मतलब एक सम्मान के साथ जीवन जीने के लिए उनको जो भी सुविधा चाहिए होती है सरकार उनको उपलब्ध कराएगी। और भीख मांगने के जो अधिनियम में लगे जो लोग हैं उसके लिए भी का उनको उनके भी पुनर्वास के लिए काम किया जाता है। देखो, भीख मांग, देखो किन्नर समुदाय ज़्यादातर किसमें भीख मांगती हैं या गाना बजाना करके काम करती हैं, तो उनको सही लाइफ मिले, सम, एकदम सामान्य नागरिक तरह शिक्षा मिले, स्वास्थ्य मिले, रोजगार मिले, इस तरह की पूरी की पूरी स्कीम काम करती है। समझ में आ रहा है? ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए किस ग्रुप के लिए लॉन्च किया गया है, तो हमने समझ लिया ट्रांसजेंडर ग्रुप के लिए है। एक और क्वेश्चन है कि किस राज्य में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी जी ने चौदह दशमलव पाँच किलोमीटर यहाँ है, किलोमीटर लंबी रेल सह सड़क पुल का उद्घाटन किया है। Union minister Nitin Gadkari has recently inaugurated 14.5 kilometre long railway cum road bridge in which state. ठीक है, अब रेलवे कम रोड ब्रिज यानी रेल सह पुल का मतलब होता है एक ऐसा पुल जिसमें क्या होता है कि सड़क भी सड़क भी होता है और रेलवे ट्रैक भी होता है, दोनों साथ में जो होते हैं उसे हम बोलते हैं रेल सह सड़क पुल, या इसे बोलते हैं रेलवे कम रोड ब्रिज। ऊपर कभी जो है रेलवे होता है, कभी नीचे होता है, तो वो ऊपर नीचे कहीं भी हो सकता है, बस उनका जो कॉम्पोजिशन होता है वो इसी तरह का होता है। ठीक है, तो एक चौदह दशमलव पाँच भारत की सबसे लंबी रेल सह सड़क पुल का उद्घाटन किया गया किस राज्य में? ये बिहार में किया गया है। ठीक है, आइए देखते हैं क्या है। नीतीश कुमार जो वहाँ के बिहार के मुख्यमंत्री जी हैं, नितिन और नितिन गडकरी जी ने घोरघट पुल Munger Ganga bridge approach road जनता को सौंपा। ये 2003 से शुरू हुआ था ये प्रोजेक्ट और अब जाके कंप्लीट 2002 में ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ था, अब जाके ये कंप्लीट हुआ। तो ये कुल मिला के चौदह दशमलव पाँच kilometre long rail cum road bridge है, गंगा नदी पर बनी है। तो एग्जाम में ये भी पूछ सकता है, जिला पूछ लेगा तो मुंगेर जिला और नदी पूछ लेगा तो गंगा। ठीक है, तो याद रखिएगा और बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में कैंसर से रोकथाम के लिए होप एक्सप्रेस की शुरुआत की गई है? Which state has launched Hope Express to prevent cancer? Uttar Pradesh, Gujarat, Maharashtra या कर्नाटक? तो सही आंसर क्या है इसका? महाराष्ट्र है। क्या है? महाराष्ट्र। आइए देखते हैं स्कीम। ये महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री हैं जिनका नाम है राजेश टोपे जी। ठीक है, महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री ने कैंसर से बचाव के लिए होप एक्सप्रेस की शुरुआत की। देखिए क्या एक बहुत बड़ी रेड जो है जिसका नाम है मशीन, एक मशीन है मोजेक थ्री डी विकिरण मशीन, एक रेडिएशन मशीन है। अब कहोगे रेडिएशन मशीन क्या होता है? देखिए कैंसर का जो इलाज होता है उसके जो अत्याधुनिक विधियां हैं, उसके जो प्रोसेस है, उसका ट्रीटमेंट है, उसमें एक आता है कीमोथेरेपी। क्या आता है? कीमोथेरेपी, जिसमें केमिकल चढ़ाए जाते हैं। ठीक है, केमिकल चढ़ा के जो कैंसर करने वाले कोशिकाएं होते हैं उनको जो है उनको नष्ट करने की प्रणाली है, एक स्कीम है। ठीक है, दूसरा तरीका क्या होता है? रेडियोथेरेपी। रेडियोथेरेपी में क्या किया जाता है? एक्सरे जैसे खतरनाक तरंगों या कोबाल्ट सिक्सटी जैसे किरणों को क्या किया जाता है, ऐसे प्रभावित कोशिकाओं से गुजारा जाता है जो कैंसर उत्पन्न कर रही होती है, जिससे क्या होता है, इन रेडिएशन से वो कैंसर क्या कैंसर उत्पन्न करने वाली कोशिकाएं नष्ट हो जाती हैं। तो उसी तरह से जैसे रेडिएशन होता है उसी तरह से केमोथेरेपी होता है। कीमोथेरेपी में केमिकल चढ़ा जाए, रेडिएशन में क्या होता है, किरणें गुजारी जाती है। तो इस रेडिएशन के लिए बहुत बड़ी मशीन की आवश्यकता होती है और ये मशीन का नाम है मोज़ेक थ्री डी विकिरण मशीन। इसका शुभारंभ किया गया है और इसका नाम दिया गया है होप एक्सप्रेस। क्या नाम दिया गया है? होप एक्सप्रेस। तो एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, हाँ, राज्य भी पूछा जा सकता है और इसके होप एक्सप्रेस का संबंध किस बीमारी से है तो ये भी पूछा जा सकता है। वो है आ, क्या कहते हैं कि कैंसर के ट्रीटमेंट से। देखिए महाराष्ट्र की बात कर ले तो महाराष्ट्र भारत का सेकंड सॉरी थर्ड लार्जेस्ट क्या होता है, थर्ड लार्जेस्ट जो है स्टेट है इन टर्म्स ऑफ एरिया। क्षेत्रफल की दृष्टि से तीसरा सबसे बड़ा राज्य है और पॉपुलेशन की दृष्टि से सेकंड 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 बिगेस्ट है, समझ में, दूसरे नंबर पर है पॉपुलेशन वाइज। इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ साठ में। इससे पहले बम्बई प्रांत के नाम से जाना जाता था। इसके सीएम अभी कौन है? उद्धव ठाकरे जी। गवर्नर कौन है? बी एस कोश्यारी जी। कैपिटल आपको पता ही है मुंबई है। नेशनल पार्क यहाँ पर तीन महत्वपूर्ण है, Sanjay Gandhi national park, Chandoli national park, Navjivan. ध्यान दीजिए मध्य प्रदेश में सीधी जिले में संजय नेशनल पार्क है, ये संजय है और ये संजय गांधी है। वर्ल्ड हेरिटेज साइट की बात करें, विश्व विरासत स्थल की बात करें, अजंता एलोरा एलिफेंटा की गुफाएं जो ऐतिहासिक गुफाएं हैं ये है। छत्रपति शिवाजी टर्मिनल जो मुंबई का रेलवे स्टेशन है, जो भारत का सबसे पहला रेलवे स्टेशन था, मतलब सबसे पहले रेलवे स्टेशन में से एक है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। और the Victorian and art देखो एक गैलरी है, वो भी जो है क्या है, एक जो है हेरिटेज साइट है। तो इतने हेरिटेज साइट आपके महाराष्ट्र में, ज़्यादातर इसमें मुंबई में है, ठीक है। फोक डांस की अगर हम बात करें, यहाँ के जो यहाँ के स्थानीय नृत्य हैं उसमें कौन है? तमाशा, लावनी और कोली। ये सब एग्जाम में पूछे जाते हैं। तमाशा, लावनी, कोली किस राज्य की डांस फॉर्म है? तो ये महाराष्ट्र की है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सातवां, चौथा और पांचवा क्वेश्चन जुड़ा हुआ है कि E S P N Cricinfo ने किस क्रिकेटर को वर्ष 2021 का सर्वश्रेष्ठ टेस्ट खिलाड़ी चुना है? Which cricketer is chosen the best test player of 2021 year by E S P N Cricinfo. तो E S P N Cricinfo आपको पता होना एक स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स वेबसाइट है, ठीक है। और इसने जो है क्या किया, खिलाड़ियों का चयन किया है अपने अपने स्टैंडर्ड के हिसाब से। तो उसमें सबसे जो बेहतरीन खिलाड़ी टेस्ट का वर्ष 2021 का चुना गया वो कौन है? ए है इसका आंसर ऋषभ पंत। ऋषभ पंत को चुना गया है। और इसी इसी जो है क्या कहते हैं कि कैटेगरी में, मतलब इसी कंपनी द्वारा, कंपनी नहीं क्या वेबसाइट, इसी वेबसाइट के द्वारा, इसी क्रिक इन्फो वेबसाइट के द्वारा बेस्ट कैप्टन भी चुना गया है, सर्वश्रेष्ठ कप्तान भी चुना गया है 2021 का। उसे किसे चुना गया है? तो वो केन विलियमसन जो कि न्यूजीलैंड के कैप्टन है, क्रिकेट कैप्टन है, इनको चुना गया है, ठीक है। तो इसमें तीन नाम आपको याद होने चाहिए। पहला तो बेस्ट क्रिकेटर, टेस्ट क्रिकेटर किसको? ऋषभ पंत। और बेस्ट टेस्ट कैप्टन किसको चुना गया है? केन विलियमसन को। प्रश्न उठता है इनको क्यों चुना गया है? देखिए केन विलियमसन को इसलिए चुना गया कि उन्होंने अभी वर्ल्ड टी डब्ल्यू टी सी हुआ था, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2021 में हुआ था। कहाँ हुआ था? ये साउथहैम्पटन के मैदान में भारत और न्यूजीलैंड के बीच पहला फाइनल खेला गया था। अब तक का टेस्ट चैंपियनशिप का ये पहला फाइनल था जो भारत हार गई दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से और केन विलियमसन विजयी रहे। तो इसलिए केन विलियमसन को बेस्ट कैप्टन चुना गया है। साथ ही साथ ऋषभ पंत ने ऑस्ट्रेलिया में जब टेस्ट खेलने गई थी भारतीय टीम तो उसमें ज़बरदस्त पारी खेली थी और गाबा गाबा जो टेस्ट था जो कि बेहतरीन टेस्ट मैच था उसमें उन्होंने मैच विनिंग नॉक खेला था, इसलिए इनको जो है ये पुरस्कार दिया गया है। इसके अलावा बेस्ट बॉलर का भी अवार्ड दिया जाएगा। तो बेस्ट बॉलर किसे चुना गया है? न्यूजीलैंड जो है के काइल जेमिसन, काइल जेमिसन जिन्होंने भारत के खिलाफ वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में इकतीस रन देकर पाँच विकेट लिए थे, तो उनको चुना गया। तो काइल जेमिसन बेस्ट जो है बॉलर माना गया है, और ऋषभ पंत को बेस्ट क्रिकेटर और इनको बेस्ट कैप्टन केन विलियमसन को, याद रखिएगा। ठीक है, ये हिंदी में भी आप पढ़ लीजिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, छठा आज का लास्ट क्वेश्चन है कि ग्लोबल सर्वे के अनुसार, एक अंतर्राष्ट्रीय सर्वे है के अनुसार नया कारोबार शुरू करने में आसानी के मामले में भारत की रैंकिंग क्या है? What is India's ranking in ease of starting a new business as per global survey. देखिए, नया बिजनेस स्टार्ट करना, इसको बोलते हैं स्टार्टअप। क्या बोलते हैं? स्टार्टअप। कुल मिला के स्टार्टअप शुरू करने के मामले में भारत की रैंकिंग आपको बताना है, तो आपको जानकर खुशी होगी कि भारत की रैंकिंग इसमें फोर्थ है, टॉप फाइव कंट्री में है पूरी दुनिया में। आइए देखते हैं, रिपोर्ट पढ़ते हैं कि भारत में कारोबार के क्षेत्र में दिन पर दिन प्रगति हो रही है। रोज यहाँ पर कोई ना कोई नया कारोबार शुरू हो रहा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत में नया कारोबार शुरू करने के मामले में इसे टॉप फाइव देशों में शामिल किया गया है। ठीक है, पाँच सौ रिसर्चर्स की टीम ने इसे इस रिपोर्ट को तैयार किया है। सर्वे का नाम है ग्लोबल सर्वे और टॉप फाइव इकॉनमीज में भारत आती है। और ध्यान दीजिएगा, जितने लो इनकम, भारत जो है लो इनकम इकॉनमी में आती है, तो उसमें सबसे नंबर वन है भारत। ठीक है, लेकिन अगर ओवरऑल की बात करें तो सऊदी अरबिया, सऊदी अरबिया का यहाँ पे लिखा नहीं है तो उस रिपोर्ट को मैंने यहाँ पे शामिल नहीं किया है। सऊदी अरबिया बेस्ट कंट्री है ease of starting a new business के मामले में। ठीक है, और दूसरे नंबर पर कौन है आपका? सऊदी अरबिया के जो है, सऊदी अरबिया के बाद जो है आपका चौथे नंबर पर कौन आता है? भारत आता है। बस पहले नंबर पर सऊदी अरबिया याद होना चाहिए और चौथे नंबर पर भारत याद होना चाहिए। ठीक है, तो आज हम लोगों ने छह क्वेश्चन डिस्कस किए जो कि बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए, मैं चाहूँ तो क्वेश्चन बढ़ा सकता हूँ, नंबर ऑफ क्वेश्चन बढ़ा सकता हूँ, वीडियो लंबा कर सकता हूँ, लेकिन उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। मैं सिर्फ क्वालिटी के क्वेश्चन लेकर आता हूँ, ऐसे क्वेश्चन जो एग्जाम में सीधे आए। मैं फालतू के टाइम पास नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए आप वीडियो को सपोर्ट करें, ज़्यादा से ज़्यादा जो है इसे शेयर करें ताकि लोगों तक ये पहुँचे और मैं मुझे ये मोटिवेशन मिले। और साथ ही साथ आपको पता है कि वीडियो के साथ ही मैं पीडीएफ यहाँ पे इंस्टॉल कर देता हूँ, तो डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ पे पहली लिंक जो मिल जाएगा वो आप डाउनलोड कर लीजिएगा। साथ ही साथ वीडियो बहुत सारे हैं हमारे पास, पूरे चैनल पे हिस्ट्री के लेक्चर पड़े हुए हैं, पॉलिटी के लेक्चर पड़े हुए हैं, स्टैटिक के लेक्चर पड़े हुए हैं। आप अलग अलग प्लेलिस्ट में बने हुए हैं, वो प्लेलिस्ट में जाके आप देख लीजिएगा, आपको जो समझ में आया आप उसे देखना शुरू कर दीजिएगा, आपको निश्चित तौर पर फ़ायदा होगा किसी भी लेवल पे किसी भी तरह का प्रिपरेशन आप कंपटीशन का कर रहे हैं तो। मैं और भी वीडियोस आपको बनाता रहूँगा, लेकिन बस आपका सपोर्ट चाहिए। थैंक यू ऑल, आज के लिए इतना ही।